दोस्तो आजम हिंदू रिलीजन में फेमस चार धाम चलेंगे जिनने मानेताओं के अनुसार मोक्ष का द्वार भी कहा जाता है और हिंदू इसम में एक बहुत बड़ा बिलीफ ये है कि 80 हर इंसान को अपनी जिन्दगी में एक बार ये चार धाम जरूर जाना चाहिए अब इन चार धामों में नोर्थ में लोकेटिड उत्राखंड में बडरीनात को सत्यूग का धाम कहा जाता है तो वहीं साउथ इंडिया में लोकेटिड तमिलनाडू में रामेश्वरम को त्रेता यूग का ऐसे ही वेस में लोकेटिड गुजरात में त्वारका को द्वापर का धाम कहा जाता है तो वहीं इस्ट में लोकेटिड ओडिसा में जगनात पूरी जी को कल्यूग का धाम कहा जाता है अब बद्रिनाथ जिसे पहला धाम भी कहा जाता है यहां भगवान विश्णु ने एक हजार साल तक तपस्या की तो वहीं रामेश्वरम में भगवान राम ने लंका पर आक्रमन करने से पहले एक शिव मंदिर का निर्मान करवाया भगवान शिव का आशिरवाद लेने के लिए ऐसे द्वारका में भगवान कृष्ण ने अपनी नगरी वसाई और वहां उन्हें राजा के रोप में पूजा जाता है तो वहीं पूरी में भगवान कृष्ण को उनकी बेहन सुबद्रा और बड़े भाई बाला बद्रा के साथ पूजा जाता है